इन ध्वनियों का एक खास तरीके से इस्तेमाल करने की वजह से उनके पास वैसी याददाश्त होती थी। ऐसा हुआ, दो लोग बनारस गए, वो दोस्त थे। वो नदी में स्नान कर रहे थे और आपस में बात कर रहे थे और एक बिज़नेस डील कर रहे थे। तो समझौता यह हुआ कि एक दोस्त ने दूसरे दोस्त को कारोबार करने के लिए पचास हज़ार रुपए देने की पेशकश की। तो ठीक वहीं उन्होंने बात करके समझौता कर लिया और सौदा तय हो गया। कुछ साल बाद, क्योंकि कोई लिखित कागजात नहीं थे तो जब इस आदमी ने पैसे वापस मांगे तो दूसरा बोला, तुमने मुझे कभी पैसे दिए ही नहीं। ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो वो अदालत गया। जब वो अदालत गया, उसने कहा, मैंने पैसे दिए थे, लेकिन उसके पास कोई सबूत नहीं था। तो जज ने कहा, तुम्हें कोई सबूत लाना पड़ेगा, नहीं तो हम इस बारे में कुछ नहीं कर पाएँगे। तब उसे याद आया कि जब वो नदी में थे तो उन्होंने अपने पास ही एक ब्राह्मण पुजारी को नहाते हुए देखा था। तो उसके अंदर उम्मीद जगी कि शायद उसने हम दोनों की बातें सुनी हो और मैं उसे गवाह के रूप में ला सकता हूँ। तो वो उस आदमी को खोजते हुए बनारस गया। उसे वो आदमी मिल गया, लेकिन जब उसे यह पता चला तो उसे निराशा हुई कि उस आदमी को अंग्रेज़ी नहीं आती थी। ये दोनों अंग्रेज़ी में बात कर रहे थे और इस पुजारी को अंग्रेज़ी भाषा नहीं आती थी। तो उसे लगा कि इसका कोई फ़ायदा नहीं है। तब ब्राह्मण ने पूछा, क्यों? तब उसने उसे बताया, देखिए, चार साल पहले हम नहा रहे थे और आप भी वहाँ पर थे। मैं तो उम्मीद कर रहा था कि क्या मैं आपको गवाह के रूप में इस्तेमाल कर सकता हूँ। ब्राह्मण ने कहा, कोई बात नहीं, आप लोगों ने जो कुछ भी कहा था, मैं वो बात दोहरा सकता हूँ। आप दोनों के बीच जो भी बातचीत हुई थी, मैं उसे दोहरा सकता हूँ। वो अंग्रेज़ी भाषा नहीं जानता है, लेकिन उसने उन्होंने जो भी बात की थी, उसका एक एक शब्द दोहरा दिया। उन्होंने जो भी ध्वनियाँ निकाली थी, वो उसे याद थी। उसे उनका मतलब नहीं पता था, वो वो भाषा नहीं जानता था, लेकिन उसने एक एक शब्द वही बोला जो उन्होंने बोला था। फिर उसे अदालत में लाया गया और वो मुकदमा जीत गया। तो हमारी याददाश्त को और काम करने की हमारी क्षमता को इतना ज़्यादा केवल तभी बढ़ाया जा सकता है जब हम इस आंतरिक स्थिति को ठीक से संभालें। और ऐसा करने के लिए एक आसान चीज़ ये है कि अगर आप सब इच्छुक हैं तो हम इसके अंदर कई और चरण ला सकते हैं। लेकिन शुरुआत करने के लिए एक आसान चीज़ ये है कि आप बस निश्चल होना सीखें। अगर आप कहीं बैठें तो बस पूरी तरह निश्चल होकर बैठना सीखिए। बिना हिले डुले बस निश्चल होकर बैठें। आप देखेंगे कि आपकी समझने की क्षमता और अपने मस्तिष्क को इस्तेमाल करने की क्षमता बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो मैं चाहता हूँ कि आप इसे समझें।
हर चीज़ जो आप देखते हैं, सुनते हैं, सूंघते हैं, चखते हैं और छूते हैं, वो रिकॉर्ड हो जाती है। आपकी याददाश्त की समस्या केवल ज़रूरत पड़ने पर उसे वापस लाने में है। रिकॉर्डिंग होने में कोई दिक्कत नहीं होती। दिमाग हर चीज़ को दर्ज कर रहा है, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर आपको वो मिलती नहीं है। आप चाहते कुछ और हैं और कुछ और ही निकल कर आता है। तो ये सवाल स्पष्टता का है, याददाश्त का नहीं। याददाश्त का मतलब है, मान लीजिए अगर हम कहते हैं कि इस फ़ोन की मेमोरी कम है तो इसका क्या मतलब है? इसकी दर्ज करने की क्षमता सीमित है है ना? अगर मैं दो दबाऊं और पाँच लिखकर आए तो इसका क्या मतलब है? मेमोरी खराब है कि कीबोर्ड खराब है? कीबोर्ड खराब है।
So this is a question of bad keyboard. This is not a question of bad memory.
तो यह सवाल खराब कीबोर्ड का है यह सवाल खराब मेमोरी का नहीं है। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि आप आप दो को दो कहें, पाँच नहीं। यह सवाल कीबोर्ड के खराब होने का है। मेमोरी को ठीक करने की कोशिश मत कीजिए। मेमोरी बढ़िया है। हर चीज़ जो आप देखते हैं, वो रिकॉर्ड हो जाती है। आप सही नंबर टाइप नहीं कर पा रहे हैं। यही सारी समस्या है है ना? तो यह सवाल याददाश्त का नहीं है, यह सवाल स्पष्टता का है। तो हमें स्पष्टता पर काम करना होगा। वो क्या है जो हमको मन की स्पष्टता देता है? पहली चीज़ ये कि हम सीखें कि अगर हमारी स्पष्टता पहले से अच्छी नहीं है तो सबसे आसान तरीका है कि चीज़ों को एक खास सटीकता से संभालना सीखें। यही हठ योग है। आपका पैर कहाँ होना चाहिए? यहाँ। यहाँ नहीं, इस तरह। आपके हाथ कहाँ होने चाहिए? इस तरह। हम्म? ये ठीक नहीं है, बस इस तरह। इन सबको सेट करने के लिए मेरा सिर नीचे देख रहा है। ओह, इस तरह नहीं, इस तरह। सटीकता। अब आप नीचे आए, जब आप बैठें, आप इस पर गौर करें, ठीक है? आपकी पैंट किस तरह से रहनी चाहिए? इस तरह। आप अपने साथ जो कुछ भी लाए हैं, अपनी किताब, आपकी नोटबुक कहाँ रखी होनी चाहिए? आपका पेन कहाँ रखा होना चाहिए? यहाँ, बस इसका अभ्यास कीजिए। अपनी हर छोटी से छोटी चीज़ के साथ, अपनी गतिविधियों में बस ऐसी सटीकता को लेकर आइए, तब यह आपके मन के साथ भी होगा। तब आप देखेंगे कि अगर मैंने ये कहा तो नंबर दो ही दबेगा, नंबर पाँच नहीं आएगा।
Means
अभी ये कंफ्यूज्ड हो जाता है तो इसे धीरे धीरे संभालें। दो, तीन, एक, ओके, दो यहाँ हैं, तीन यहाँ हैं, एक यहाँ है। आप बस अपने जीवन के हर पहलू के साथ ऐसा कीजिए। जब आप सोने पहुँचे, हर चीज़ किस तरह से होनी चाहिए। आप अपने कमरे में गए, उसे कैसा होना चाहिए? जिस सटीकता से आप अपने आसन करते हैं, बस उसे अपने जीवन में लेकर के आ जाइए। धीरे धीरे आप देखेंगे कि मन बहुत बहुत स्पष्ट हो जाता है। ये हर चीज़ को लेकर सटीक बन जाता है। इस सरल अभ्यास को आपको इसी पल से करना होगा। जब आप खड़े हों, जब आप बैठें, जब आप चलें और जब आप यहाँ से बाहर जाएँ, आपको ऐसे देखना चाहिए जैसे आप क्या कर रहे हैं, क्या है वो।
Matsyendrasana like this.
इस तरह। इस जगह में कितने कॉलम हैं? उन सबको गिनने की कोशिश मत कीजिए। पहली पंक्ति को अगर आप इसे बस ऐसे देखें, ओ, ये पाँच कॉलम हैं। आपको बस इसे दर्ज कर लेना चाहिए। पाँच कॉलम, एक बर्तन, एक बैठने वाला पत्थर, एक बड़ी चट्टान, एक तालाब, फिर तीन और फिर चार और कॉलम, एक दरवाज़ा। कितना ऊँचा? बारह फुट जितना ऊँचा लगता है। बस ऐसा कीजिए। हर चीज़ के साथ यहाँ से वहाँ तक कितने कदम, उसे एक, दो करके मत गिनिए। या तीन कदम लेने के बाद, ठीक है, मेरे ख्याल से तीन हुए, फिर और तीन, फिर और तीन, फिर और तीन। कुछ दिनों के बाद ग्यारह गिनिए, या या चार, या पाँच। बस यूँ ही बिना सोचे आपको धीरे धीरे पता चल जाना चाहिए कि ओके, मेरे ख्याल से मैं बारह कदम चला हूँ। यही योग है। समय के साथ यह असर अपने आप होगा, लेकिन अभी हम जल्दी में हैं, तो इसे करने के लिए मन का भी इस्तेमाल कीजिए। ऐसी सटीकता जो आप अपने शरीर में लाने की कोशिश कर रहे हैं, उसी सटीकता को अपने मन में भी लाइए। मन को शरीर की नकल करने दीजिए। आप देखेंगे कि स्पष्टता स्वाभाविक रूप से आएगी। अगर आप अपने मन को ऐसे अभ्यास कराएँ तो यह ऐसा बन जाएगा कि आप इससे जो चाहे करवा सकते हैं। धीरे धीरे आप देखेंगे कि मन बहुत बहुत स्पष्ट हो जाता है। जब आपका मन एक चीज़ पर पूरा केंद्रित होता है तो वो एक शक्तिशाली यंत्र होता है। ये ऐसी चीज़ है जो आप अपने अंदर करते हैं, ताकि आप मन के पीछे की ओर निकल कर जा सकें। अगर हमें पता होता कि आईने के पीछे कौन है, तब हम हर चीज़ को बदल सकते हैं।